नमस्कार दोस्तों जिंकोफर टैबलेट का उप्योग शरीर में आईरन डेफिशियंसी एनीमिया होने पर किया जाता है। जिंकोफर टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। प्रेगनिन्ट महिलाओं को प्रेगनंसी के दौरान आईरन और फॉलिक एसिड की अधिक आवश्यक्ता होती है। प्रेगनंसी के दौरान अगर कोई महिला परियाप मात्रा में आईरन का सेवन नहीं करती है। तो प्रेगनेंट महिलाओं में खून की कमी हो सकती है। जिंको फर टैबलेट के अंदर आइरन के साथ साथ फॉलिक एसिड व विटामिन B12 भी मौजूद होता है। शरीर में फॉलिक एसिड या विटामिन B12 की कमी होने पर भी खून की कमी हो सकती है। फॉलिक एसिड शरीर में कार्बोहाइडरेट को ग्लुकोज में बदलने का काम करता है, जिसकी वजह से शरीर को एनरजी मिलती है। प्रेगनेंट महिलाओं में बच्चे के विकास के लिए भी फॉलिक एसिड बहुत ही जरूरी होता है। विटामिन B12 शरीर की नसों और बलड सेल्स को स्वस्त रखने के लिए बहुत ही जरूरी होता है। इसके अलावा शरीर में विटामिन B12 की कमी होने पर शरीर की नसों में दर्द वशरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी वठकान रहने की समस्या हो सकती है। जिंकोफर टैबलेट के अंदर जिंक भी मौजूद होता है। जिंक शरीर के इम्यून सिस्टम को स्वस्त बनाए रखने में मदद करता है। जिंकोफर टैबलेट का सेवन महिलाएं वो पुरुष दोनों ही कर सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की शरीर में खून की कमी होने पर क्या-क्या लक्षन हो सकते हैं। सांस लेने में तकलीफ होना, सांस फूलना और दिल की धड़कन का तेज होना आदी लक्षन शरीर में खून की कमी होने पर हो सकते हैं। इसके अलावा मिट्टी या कागस खाने की इच्छा होना आदी लक्षन भी शरीर में आईरन की कमी होने पर भी हो सकते हैं। यदि कोई छोटा बच्चा ज्यादा मिट्टी खाता है, तो ये लक्षण शरीर में आईरन की कमी होने पर भी हो सकते हैं। शुरुआत में ज्यादातर व्यक्तियों में खून की कमी होने पर कोई लक्षण नहीं होते हैं। लेकिन जब शरीर में एनीमिया की गंभीरता बढ़ती जाती है, वैसे वैसे एनीमिया के लक्षण भी बढ़ते जाते हैं। इसलिए शरीर में खून की कमी को पूरा करने के लिए और शरीर में कमजूरी को दूर करने के लिए डॉक्टर जिंकोफर टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में जिंकोफर टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में जिंकोफर टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। आम तोर पर ये साइड इफेक्ट्स अस्थाई होते हैं। और जैसे जैसे आपका शरीर जिंको फर टैबलेट के साथ तालमेल बनाता है, वैसे वैसे ये साइड इफेक्ट्स भी कम हो जाते हैं. यदि इन में से कोई भी साइड इफेक्ट्स लगातार बना रहता है या ज्यादा होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, जिंको फर टैबलेट की वज़ा से तट्टी का रंग बलैक होना एक सामान्य बात है और यह कोई नुकसान दायक नहीं होता है. अब हम डिसकस करेंगे कि Ginkofer Tablet को कैसे लेना recommended होता है। Ginkofer Tablet को खाना खाने से एक घंटे पहले या खाना खाने के दो घंटे बाद लेना recommended होता है। Ginkofer Tablet को लेने के बाद कम से कम 20 मिनिट तक आपको लेटना या सोना नहीं चाहिए। आम तौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर जिंकोफर टैबलेट को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर जिंकोफर टैबलेट को प्रेगननसी के पहले 12 सप्ता यानि प्रेगननसी के पहले 3 महीने पूरे होने के बाद ही जिंकोफर टैबलेट को शुरू करने की सलाह देते हैं। क्योंकि प्रेगनन्सी के पहले तीन महिने के अंदर प्रेगनन्ट महिलाओं को उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना या मुंग का स्वाद खराब होना आधी समस्याएं अधिक होती है। इसलिए प्रेगनन्ट महिलाओं को डॉक्टर प्रेगननंसी का चौथा महिना शुरू होने के बाद ही जिंकोफर टैबलेट को शुरू करने की सला देते हैं. लेकिन यदि किसी प्रेगनेंट महिला को एनीमिया की गंभीरता ज्यादा है, तो डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं को प्रेगनेंसी की शुरुआत से भी जिंकोफर टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। जिंकोफर टैबलेट की डोज, उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको जिंकोफर टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करें कि जिंकोफर टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। डॉक्टर जिंकोफर टैबलेट के साथ विटामिन सी की टैबलेट या विटामिन सी से भरपूर खादय पदार्थों जैसे टमाटर, आवला, संतरा, स्ट्रॉबेरी, अंगूर, अम्रूद औ कीवी आधी को खाने की सला दे सकता है क्योंकि विटामिन सी शरीर में आईरन के अवशोशन को बढ़ावा देता है जिसकी वजह से जिंकोफर टैबलेट की प्रभावशीलता बढ़ जाती है। आईरन के साथ चाए, कॉफी, साबुत अनाज, अंडे और दूद या दूद स बने खादए पदार्थों को खाने से बचना चाहिए क्योकि इनकी वजह से शरीर में आईरन का अवशोशोशन कम हो सकता है। शरीर में ऐनीमिया की जाँच कराए बिना जिंकोफर टैबलेट को ज्यादा लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए, क्योकि शरीर में ऐनीमिया होन किसी अन्यकारण की वजह से है और आप शरीर में खून की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्तर की सला के बिना ही लगातार कई महीनों से जिंकोफर टैबलेट को ले रहे हैं तो ऐसी स्थिती में जिंकोफर टैबलेट को लेने से शरीर में आइरन की ओवरडोज हो सकती है शरीर में आइरन की ओवरडोज लिवर, हार्ट, ब्रेन और शरीर के अन्य ओगन्स को नुकसान पहुचा सकती है इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना ज्यादा लंबे समय तक जिंकोफर टैबलेट को नहीं लेना चाहिए जिंकोफर टैबलेट के साथ पेट में गैस व एसिडिटी कम करने वाली एंटासिट दवाईयान, कैल्शियम सप्लिमेंट्स, टेटरसाइक्लिन एंटिबायोटिक्स, पैनिसिलिन एंटिबायोटिक्स, थाइरोईड की टैबलेट और पाकिंसन्स डिजीज में उप्योग होने वाली लेवोडोपा टैबलेट के साथ जिंकोफर टैबलेट को लेना रेकिमेंडेड नहीं होता है, क्योकि इन दवाओं के साथ जिंकोफर टैबलेट को लेने से दवाईया आपस में एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर सकती है, जिसकी वजह से दवा की प्रभावशीलता क अगर आप इन में से कोई भी दवा लेते हैं, तो आपको जिंकोफर टैबलेट और इन दवाओं में कम से कम दो से लेकर तीन घंटे का गैप रखना चाहिए. अगर आप अपने शरीर में खून की कमी को प्राकृतिक खाद्याय पदार्थों से पूरा करना चाहते हैं, तो आपको आवला, जामुन, अनार, चुकंदर, सेब, पालक, सूखी किश्मिश, अमरूद, केला, बादाम, काजू, अखरोट, तिल, गुड़ और मूंगफली आध का सेवन परियाप्त मात्रा में करना चाहिए, क्योंकि इन में आईरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, और इनका नियमित रूप से सेवन शरीर में खून की कमी को दूर करता है, और शरीर में खून की कमी होने से बचाव करता है, वीडियो को देखने के लिए आपका धन झाल झाल